मतलब किसी भी नए blog पे traffic लेके आना उतना ही कठिन है जितना पहाड़ चढ़ने जैसा लगता है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग इसी के ऊपर बात करने वाले हैं कि कैसे एक सिंपल से प्लेटफॉर्म की मदद से कुछ एक पाँच स्टेप्स को फॉलो करके आप बड़ा अच्छा खासा traffic लेके आ सकते हैं। उसके साथ ही मैं अपने ही एक blog का आपको पूरा लाइव केस स्टडी दिखाने वाला हूँ कि मैंने कैसे प्लान करके उस blog पे काफ़ी अच्छा traffic गेन किया था। हालांकि मैं वो अभी कंटिन्यू नहीं कर रहा हूँ, लेकिन अगेन वो जो केस स्टडी है आप सभी के लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है और बहुत कुछ इंसाइट्स आपको वहाँ से देखने को मिलने वाला है। तो आई होप कि आप वीडियो को लास्ट तक देखते हैं तो आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, आप सभी देख रहे हैं become blogger और मैं हूं सच्चिदानंद सिंह। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट होगा कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और भी आपके लिए बेहतरीन कंटेंट आने वाला है। तो चलिए अब बात करते हैं कि हम किस चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं। तो दोस्तों हम बात कर रहे हैं pinterest के बारे में। आपने बहुत बार सुना होगा कि pinterest नाम का एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पे इमेज वगैरह शेयर होता है। तो जी हाँ दोस्तों, हम उसी प्लेटफॉर्म की बात कर रहे हैं pinterest, जहाँ से आप झोला भर भर के अपने साइट्स के लिए traffic लेके आ सकते हैं, अपने blog पे बहुत अच्छा traffic सोर्स जनरेट कर सकते हैं एक pinterest अकाउंट की मदद से। मैंने भी अपने एक blog पे काफ़ी अच्छा traffic गेन किया है, लेकिन मैं उसके केस स्टडी के बारे में बात करूँ उससे पहले आप सभी को एक छोटा सा रिपोर्ट दिखाना चाहूँगा pinterest के डैशबोर्ड पे चल के। तो चलिए चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे, वहीं पे सबसे पहले pinterest का डैशबोर्ड देखेंगे, फिर मैं अपने Website के बारे में बताऊंगा कि मेरा कौन सा Website था जहां पे इतना traffic आया। उसके बाद मैं आपको सिंपल पांच स्टेप्स बताऊंगा जिसके थ्रू आप भी अपने blog पे pinterest की मदद से बहुत अच्छा खासा traffic लेके आ सकते हैं। तो चलिए कंप्यूटर स्क्रीन पे चलते हैं। दोस्तों जैसा कि आप सभी देख रहे हैं कि अभी हम अपने आ चुके हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा pinterest का एनालिटिक्स, मतलब pinterest के इंटरनल एनालिटिक्स है जहाँ पे आपको बहुत कुछ डाटा दिख रहा होगा। तो सामने दिख रहा है 6.5 मिलियन का इंप्रेशन है, दो नब्बे के करके आपके पास इंगेजमेंट है। टोटल ऑडियंस जो है हमने 2.7 का टारगेट अचीव किया है और इंगेज्ड ऑडियंस जो है 214 के है। ये तो हो गया सर हमारे पूरे अब तक के दो साल का यह इंसाइट्स है, मतलब पिछले दो साल में ही हमने pinterest पे कुछ किया था। और यह जो इंसाइट है, मतलब मैं एक, एक साल ही आप इसको मान के चलिए, क्योंकि मैं एक साल के बाद इसको काम करना छोड़ दिया था क्योंकि मैं उस इंडस्ट्री में अब हूँ नहीं। तो सबसे पहले बता देते हैं कि इस पर किस तरह का पिन वगैरह हमने किया था। तो उसके लिए मैं आपको लिए चलता हूँ अपने pinterest के अकाउंट के सेक्शन में। तो सबसे पहले आप देखिए कि हमारे pinterest अकाउंट का जो नाम था, अभी हालांकि मैं इसको कंटिन्यू नहीं कर रहा हूँ, यह है इंडियन फेस्टिवल इमेजेस। अब इस पर क्या था कि हम लोग इवेंट blogging जब मैंने स्टार्ट किया था blogging, मैंने आप सभी को एक वीडियो में बताया भी था कि Diwali images download dot com करके हमने एक डोमेन रजिस्टर किया था, 2016 की 17 की ही ये बात है। उसी समय मैं traffic के लिए देख रहे होंगे ईस्टर विस्टर जो भी है, मतलब हम यहाँ पे डालते थे जो दिवाली होली वाली blogging होती है जब मैं स्टार्टिंग में करता था, तो उस टाइम का यह पूरा का पूरा डाटा है। तो जो भी इवेंट आता था उससे रिलेटेड हम लोग फ़ोटोज़ डाउनलोड करके यहाँ पे डालता था और काफ़ी अच्छा traffic भी आता था। हालांकि आपको जो इनसाइट्स दिख रहा है वो तो pinterest का पिंस के इनसाइट से, इस इमेज के इनसाइट है, लेकिन Website पे भी इससे बहुत अच्छा Traffic गया था, तो मैं उसकी भी इन्फॉर्मेशन आपको दे देता हूँ। तो उसके लिए मैं गूगल एनालिटिक्स में आपको लिया चलता हूँ और यहाँ पे आप देखेंगे कि मैं अगेन वही दिवाली इमेजेस डाउनलोड वाले सेक्शन में हूँ और ऑल Traffic के सोशल मीडिया अकाउंट्स के अंदर मैं हूँ। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि pinterest से बीस हज़ार का Traffic है ऑलमोस्ट। ये मैंने एक जो डेट सेलेक्ट किया है उस रेंज में लगभग बीस हज़ार का Traffic है। तो आप समझ सकते हैं कि pinterest एक काफ़ी अच्छा Traffic सोर्स हो सकता है आप सभी के लिए। तो अगर आप इसको अगर इग्नोर कर रहे हैं तो इग्नोर करने की चीज़ नहीं है, आप pinterest पे आपको बहुत कुछ करना चाहिए। तो दोस्तों ये तो हो गया कि मैंने आपको बता दिया कि मैं जब दिवाली होली टाइप की blogging करता था उस वक्त का इनसाइट है, लेकिन यह जो pinterest है यह केवल दिवाली होली तक ही लिमिटेड नहीं है। अगर आप यूट्यूब पे भी pinterest के बारे में सर्च करेंगे तो बहुत ऐसे ब्लॉगर्स हैं यूएस यूके के जो सिर्फ pinterest का इस्तेमाल करके काफ़ी अच्छा रेवेन्यू बना रहे हैं, अफिलिएट मार्केटिंग कर रहे हैं, यहाँ से प्रोडक्ट्स को सेल करवा रहे हैं। तो आपको क्या रिक्वायरमेंट्स है, मतलब बेसिकली अगर समझा जाए तो क्या है रिक्वायरमेंट pinterest से Traffic लेने के लिए। तो सबसे पहले तो आपके पास एक blog होना चाहिए जिस पे आप डायरेक्टली Traffic भेज सकें। बाकी बिना blog के भी लोग काम करते हैं एफिलिएट मार्केटिंग के लिए, डायरेक्टली उसको करते हैं, लेकिन मेरा मानना है कि आपके पास blog या Website तो है ही। उसके बाद की जो चीज़ है कि आपका जो blog है वह मीडिया रिच कंटेंट के साथ होना चाहिए। मीडिया रिच कहने का मतलब है कि आपका जो blog है उस पर इमेजेज, पोस्टर्स, इन्फोग्राफ्स, इन सभी चीज़ की भरपूर तादाद होनी चाहिए। मतलब आपका जो मेन फोकस तरीका है ना कि उसमें मीडिया का बहुत बड़ा रोल है। जैसे कि मैं एक साइट जानता हूँ री संस्कृत करके, वो वॉल पोस्टर्स बेचता है, मतलब एक फ़ोटो टाइप की वॉल पोस्टर्स मतलब है जिसपे वो संस्कृत के श्लोक्स लिखे रहते हैं, तो उसको काफ़ी अच्छे तरीके से बेचा जा रहा है यहाँ से। तो इसी तरीके से बहुत सारी चीज़ें हैं जो एक तो डायरेक्टली प्रोडक्ट सेलिंग भी हो रही है, डायरेक्टली Website पे Traffic करके एडसेंस से भी लोग कमा रहे हैं, एफिलिएट मार्केटिंग भी कर रहे हैं। तो आपके पास क्या है कि मीडिया रिच कंटेंट होना चाहिए आपके साइट या फिर blog पे। उसके बाद का अगर बात करें तो अगर आपकी जो ऑडियंस है वो अगर फीमेल ऑडियंस ज़्यादा है तो काफ़ी फ़ायदा मिलने वाला है, क्योंकि जो है यूएस यूके में इस पे pinterest पे लोग ज़्यादा एक्टिव रहते हैं, इंडिया में इसका प्रचलन बहुत ज़्यादा नहीं है। और वहाँ पे अगर आपकी फीमेल ऑडियंस ज़्यादा है तो काफ़ी अच्छा है। अगर आप फीमेल ऑडियंस को टारगेट करते हुए कुछ एक ब्लॉग्स बनाना चाहते हैं तो मैंने एक वीडियो बनाया था कि हाँ मतलब उस पर कैसे आप काम कर सकते हो, उसका आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से आप कर सकते हैं। और बाकी आप चाहें तो इवेंट blogging में भी pinterest का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि दिवाली होली इस तरह की चीज़ों के बारे में जब आप इमेज वगैरह डालेंगे तो गूगल में रैंक भी करता है pinterest काफ़ी अच्छे पोजीशंस पे, तो वहाँ से आपके blog पे डायरेक्टली Traffic आ सकता है। तो चलिए तो हो गया कि हाँ आपको क्या रिक्वायरमेंट्स है। अब बात कर लेते हैं कि आपको कौन-कौन से स्टेप्स को फॉलो करना है pinterest से Traffic लेने के लिए। तो पांच स्टेप्स है, काफ़ी ईजी स्टेप्स है, मैं आपको सीधे बोल के बता देता हूँ। बाकी रिसर्च, एक्सप्लोर ये सब करना आपका काम है, क्योंकि मैं एग्जैक्टली सारा कुछ आपको बता दूँ तो फिर आप इसको उतना वैल्यू नहीं करेंगे। तो मैं चाहता हूँ कि आप डीपली इसमें घुसे और इसमें कुछ करने की कोशिश करें। तो जो पांच सिंपल स्टेप्स है वो है कि सबसे पहले आपको pinterest पे अकाउंट बनाना है। अकाउंट बनाना काफ़ी सिंपल है, नाम, ईमेल एड्रेस, Website के एड्रेस के साथ ही आपका अकाउंट बन जाएगा। ईमेल वगैरह वेरीफाई करना है, वो बहुत सिंपल स्टेप्स है। उसके बाद आपको जो आपका अकाउंट बनेगा उसको सीधे आपको करना है बिजनेस अकाउंट के रूप में कन्वर्ट। और बिजनेस अकाउंट में आपको जो है अपने Website का नाम लगाना है और आपका जो है बिजनेस अकाउंट के रूप में एक ब्रांड अकाउंट बन जाएगा।
उसके बाद आपको क्या करना है, अपने डोमेन को क्लेम करना है। डोमेन क्लेमिंग का मतलब है कि जैसे आप गूगल सर्च कंसोल में डोमेन वेरीफाई करते हो, Facebook पेजेस पे डोमेन वेरीफाई करते हो, उसी तरीके से pinterest पे भी डोमेन वेरिफिकेशन होता है। और उसी तरीके से आपको एक मेटा टैग मिलेगा जिसको अपने साइट में जाके हेडर में आपको चिपकाना होगा, वहाँ से आप वेरीफाई कर सकते हो। तो डोमेन भी आपको क्लेम करना हो गया। तो यह है थर्ड स्टेज। चौथा है कि आपको बोर्ड्स बनाने हैं pinterest में। अगर आपको बोर्ड्स के बारे में नहीं पता है तो आपको बता दें कि बोर्ड्स एक काइंड ऑफ कैटेगरी होता है। आपके वेबसाइट पे बहुत सारे तरह के पोस्ट आते हैं तो आप उसको कैटेगराइज कर सकते हैं अलग अलग। जैसे कि आप इवेंट blogging करते हैं इंडियन फेस्टिवल्स का, तो आप दिवाली का एक बोर्ड बना ले, होली का एक बोर्ड बना ले, छठ पूजा का एक बोर्ड बना ले, तो इस तरीके से आप बोर्ड्स बना सकते हैं। उसी तरीके से अगर आप फैशन पे काम करते हैं तो फलाने ड्रेस की एक बोर्ड हो गई, ब्यूटी टिप्स की एक बोर्ड हो गया, लाइफस्टाइल से रिलेटेड एक बोर्ड हो गया, हेल्थ के लिए एक बोर्ड हो गया। तो इस तरह से आप काम कर सकते हैं। तो अलग-अलग बोर्ड्स आप बनाएं। उसके बाद आपको क्या करना है, अपने वेबसाइट से पिन करना है। पिन करना भी बहुत आसान है, आप डायरेक्टली इमेज अपलोड कर सकते हैं या फिर लिंक के थ्रू भी पिन कर सकते हैं। आप प्लस आइकन पे क्लिक करेंगे तो वहाँ पे पिनिंग का प्रोसेस दिख जाएगा। तो यही सिंपल पांच स्टेप्स है जिसके थ्रू आपको pinterest पे अकाउंट बनाना है। और जाइए एक्सप्लोर कीजिए pinterest से काफ़ी अच्छा आप Traffic लेके आ सकते हैं। मैंने आपको लाइव प्रूफ दिखा ही दिया कि blog पे कैसे Traffic मैंने लाया। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद करते हैं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और इस वीडियो को भी लाइक करके अन्य लोगों तक जरूर पहुंचाइए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।